Hello members, welcome back to own channel stock market funda में। अब देखो आज भी मैं part one and part two mix कर रहा हूँ थोड़ा पर्सनल काम की वजह से, ठीक है। लेकिन बात बताना चाहूंगा, यहाँ पे एक अदानी ग्रुप का वीडियो रख दिया, अगर नहीं देखा वो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। सी यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो जाके एक बार देखिएगा फॉल किया है, कितना और फॉल करेगा डिटेल में बताइए, ठीक है। एंड अगर देखो अब चलो फटाफट यहाँ पे निफ्टी का मैं आपको पॉइंट्स बता देता हूँ एंड इंपॉर्टेंट रिजल्ट आए हैं एंड आप लोगों की क्वेरीज वो फटाफट कवर कर लेता हूँ। सी शॉर्ट एंड सिंपल में अगर पूछने जाए कि सर कल एक्सपायरी कहाँ हो सकती है, मंथली एक्सपायरी, ठीक है, तो आप ये समझो कि निफ्टी ने रेजिस्टेंस बनाया था अठारह चार सौ पे, आज गया जरूर था लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया। दो दिन से इन्वर्टेड हैमर है और कल शायद गैप डाउन ओपन हो सकता है एज पर द डेटा। देखो यहाँ पे 40 पॉइंट का गैप डाउन दिखाई दे रहा है, लेकिन गैप डाउन तो आज भी था, ऊपर गया था लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया। तो मैं आपको ये बोलना चाहूंगा कि आपकी जो एक्सपायरी रह सकती है शॉर्ट एंड सिंपल में, मुझसे अगर पूछने जाए तो अठारह एक सौ पचास, कितना एटीन वन फिफ्टी से लेके अठारह चार सौ के बीच में आपकी एक्सपायरी रह सकती है अगर गैप डाउन ओपन हुआ तो, ठीक है। ये रेंज के अंदर आपकी एक्सपायरी रह सकती है। तो नीचे के लेवल से आप एवरेज करना चाहते हैं कर सकते हैं, ऊपर बेचना चाहते हैं बेच सकते हैं, ठीक है। ये रेंज के बीच में यहाँ पे टाइम पास करता हुआ मार्केट दिखाई देगा। बातें समझ में आ रही है, ठीक है। तो शॉर्ट एंड सिंपल से स्ट्रेटेजी क्या रखे भाई, गैप डाउन में आप ये समझो कि सस्टेन करता है कि नहीं। अगर ये मान लो गैप डाउन ओपन हुआ, आ, थोड़ा पुल बैक करेगा जरूर, लेकिन पुल बैक के बाद वापस इंट्राडे लो ब्रेक किया तो आप शॉर्ट कर लेना, ठीक है। पॉइंट चालीस पॉइंट का स्टॉप लॉस, चालीस पॉइंट के टारगेट मैक्सिमम रखना, ठीक है। और फॉल कितना करेगा तो आप ये समझो यहां पे जो सपोर्ट है सी ये वाला एट एंड वन एटी फोर, वहीं से घूमने की कोशिश जरूर कर सकता है, जो ये वाला दो दिन पहले का लो है, ठीक है, वहीं के आसपास से घूम सकता है। ये बात ध्यान में रखना, तो ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। सेम चीज है मेंबर्स बैंक निफ्टी के अंदर, बैंक निफ्टी ने इन्वर्टेड हैमर है, गैप डाउन में थोड़ा फॉल कर सकता है। 43,500 का एक सपोर्ट है, अगर ये टूटा तो 43,300 के आसपास जा सकते हैं। तो 43,300 का सपोर्ट एंड चौवालीस हजार का हाई, वो एक रेजिस्टेंस आपका बन सकता है कल की एक्सपायरी का। क्लियर? चलिए अब बात करते हैं यहाँ पे फटाफट इंपॉर्टेंट न्यूज। अब देखो अगर कोई पूछे कि सर यूएस मार्केट क्यों फॉल कर रहे हैं, तो शॉर्ट एंड सिंपल में ये समझो कि जैसे कि मैंने आपको बोला था कि यूएस मार्क मतलब यूएस को भी कर्जा बहुत ज़्यादा है, जैसे कि इंडिया पे कर्जा होता है वैसे यूएस पे बहुत ज़्यादा कर्जा है, तो उसका कोई आउटपुट नहीं निकल रहा कि भाई जो कर्जा अभी पे करना है उसका सेटलमेंट कैसे होगा, ठीक है। जो बाइडन ने तो बोल दिया था कि भाई सेटलमेंट होगा, लेकिन कैसे होगा वो अभी भी अपडेट नहीं है, इसकी वजह से डाउ जोन्स गिर रहा है, ठीक है, लेकिन हमारे मार्केट को क्या फर्क पड़ता है, देखिए कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन स्टिल भाई हमारा मार्केट बेसिक प्रॉफिट बुकिंग कर रहा है। अगर बात करें जाए खरीदारी, तो हमारा एफआई खरीदारी के मोड में है, पॉजिटिव 1100 करोड़, डीआई ने बिकवाली की है, माफ कीजिए डीआई ने भी खरीदारी की है 300 करोड़ की। तो शॉर्ट एंड सिंपल में एफआई स्टिल ऑन है, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ज्यादा फॉल की चांसेस कल नहीं है, ठीक है, तो घबराना नहीं है। उसके अलावा देखो महिंद्रा सीआई यहाँ पे स्टॉक में शायद गिरावट आ सकते हैं, क्योंकि प्रमोटर जो है महिंद्रा एंड महिंद्रा वो करीब यहाँ पे 3.2% का स्टेक सेल कर सकते हैं ओपन मार्केट के जरिए 1.2 करोड़ के शेयर्स। ठीक है, एक बार महिंद्रा एंड महिंद्रा, माफ कीजिएगा, महिंद्रा सीआई का स्टॉक देख लेते हैं। सी यहाँ पे है स्टॉक, सी ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग की थी, डी हाई मारा जरूर है, लेकिन ये भाई बंदा क्रैश हो सकता है कल, ठीक है, कल फॉल कर सकता है। तो मैं आपको सजेशन करूंगा कि शॉर्ट टर्म के लिए स्टॉक में फॉल जरूर आएगा, अगर लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक को रखना चाहते हैं तो होल्ड कर सकते, कोई इश्यूज आए नहीं, क्योंकि नीचे के लेवल से वापस सपोर्ट लेके बाउंस कर सकता है। स्टॉक का मैक्सिमम सपोर्ट है 400 का, ठीक है, तो घबराने की जरूरत नहीं जो रिटेल इमोशन इन्वेस्टेड है स्टॉक के अंदर। दीपक नाइट्रेट, अब देखो सुनो ध्यान से, दीपक नाइट्रेट 10% का स्टॉक जंप किया, क्यों? क्योंकि 5000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट प्लांट यहां पे सेटअप होता हुआ दिखाई दिया। कैपेक्स प्लान, यानी कि देखो कैपेक्स प्लान का मीनिंग क्या होता है रिटेल निवेशक, कैपेक्स प्लान का मीनिंग क्या है कि आने वाले 2-4 साल के अंदर कंपनी अच्छा खासा ग्रो कर सकती है, ठीक है, मतलब ये स्टॉक मल्टीबैगर आने वाले 2-4 साल में बन सकता है। तो कोई अगर एसआईपी के जरिए ये स्टॉक देख रहा है तो डेफिनेटली फोकस कीजिएगा, अच्छा रिटर्न देखे जा सकता है, लेकिन 2 दिन के लिए नहीं, ठीक है, 2-4 साल के लिए, क्योंकि ये फ्यूचर ग्रोथ अच्छा रहेगा। उसके अलावा फाइन ऑर्गेनिक, देखो फाइन ऑर्गेनिक के quarter to quarter year to year के बम्पर रिजल्ट है। ये ऐसा स्टॉक है कि भाई रिजल्ट बेकार देना बिल्कुल भी नहीं चाहता, जो काफी हद तक पॉजिटिव बात है, ठीक है। अगर मेरे हिसाब से स्टॉक देखने जाए तो काफी नीचे पिटा हुआ है एंड कल ये पुल बैक अच्छा खासा करेगा। अगर किसी को एवरेज करना है तो मैं एक बार सपोर्ट देख लेता हूँ स्टॉक का, बाकी चांसेस तो है एवरेज के, ठीक है। यहाँ पे एक बार चेक कर लेते हैं, सी एग्जैक्टली 0.5 का रिजेक्शन देखो यहाँ पे 0.5, और ये अभी जो लो बना था 4000 का वो एक सपोर्ट है, तो मेरे हिसाब से 4000 को ब्रेक नहीं करेगा और जैसे ही 5000 के लेवल को तोड़ा यह स्टॉक 6000 तक जा सकता है। तो अगर कोई एवरेज करना चाहते हैं कर सकते हैं, रिजल्ट फाड़ू है, चांसेस है ऊपर जा सकता है।
गुजरात पीपानेव पोर्ट, देखो ये बंदे की भी अच्छे रिजल्ट है। ग्रोथ ईयर टू ईयर बेसिस पे सात परसेंट है, लेकिन नेट प्रॉफिट में फोर्टी टू परसेंट का है। एंड uh, देखो I am sure आप लोगों को पता होगा कि गुजरात बेस्ड कंपनीज अभी कुछ जलवे दिखाई दे रही है, ठीक है, आप लोगों को भी याद होगा। एंड uh, काफी हद तक रडार में भी है अभी के लिए ये सभी कंपनीज। तो मेरे हिसाब से कंपनीज को जरूर फोकस किए कीजिए, शायद चांसेस है कि यहाँ से अच्छे रिकवर करे, 150 तक जाए। लेकिन अगर मुझसे पूछे कि सर मैं लॉन्ग टर्म के लिए ये कंपनी को रखूं तो मैं टोटली ना बोलूंगा। देखो ये नहीं चलेंगे तो छह साल निकल जाएंगे, सात साल निकल जाएंगे, और मैं नहीं चाहता रिटेल निवेशक छह सात साल के लिए फंस जाए। इससे अच्छा तो भाई डिक्सन ले लो, इंडिया मार्ट ले लो, कम से कम एक साल के अंदर रिकवर तो करेगा या अच्छे रिटर्न देगा। S R F, Asian Paints, ठीक है, अच्छे स्टॉक्स लो। मेरे हिसाब से इसको इस कचरे में नहीं पड़ना चाहिए आप लोगों को। ये ट्रेडर्स के लिए स्टॉक है, रिटेल निवेशक के लिए नहीं। आखिरी हो जाता है बोरोसिल रिन्यूएबल्स, बेकार रिजल्ट है, year to year quarter to quarter 75% का डीप है, यानी कि भाई ये तो मतलब पता नहीं कहां पे सुसाइड करेगा, बहुत ही बेकार रिजल्ट है कंपनीज के। एक बार देख लेते हैं, ठीक है। सी मैं इससे पूछे तो भाई ये क्रैश करना जरूर चाहिए, और जैसे ही 400 को तोड़ा ये बंदे ने कभी भी तो स्टॉक सीधा 200 आएगा। तो लॉन्ग टर्म ट्रेडर 200 पे देख सकते हैं, लेकिन भाई ये क्रैश तो पक्का होना चाहिए, लेकिन नहीं होगा तो देखेंगे, लेकिन चांसेस तो है क्रैश के। भाई इतना, इतना बेकार रिजल्ट के बाद भी क्रैश नहीं होगा तो क्या होगा, होना तो जरूर चाहिए। तो मैं बस ये सभी स्टॉक यहाँ पे न्यूज की वजह से फोकस में रह सकते हैं। फटाफट कुछ व्यूअर्स के क्वेश्चन लिए जाते हैं। देखो सबसे पहला क्वेश्चन था, अ, के सॉल्स का, सर काइंडली रिव्यू के सॉल्स इन बार, अ, का क्वेश्चन था, it may help to enter, मतलब आपको एंट्री करनी है। तो मैं देख लेता हूं भाई एंट्री पॉसिबल है कि नहीं है। देखो मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा, कोई भी ऐसा स्टॉक ना लो जो स्टॉक वर्टिकल ऊपर गया हो और शॉर्ट टर्म में अच्छी खासी रिटर्न दी हो, यानी कि मान लो 500 का स्टॉक 900 हज़ार तक चला जाए भाई, तो ये फॉल तो पक्का करेगा, ठीक है। तो अगर आप मुझसे पूछे एंट्री करनी है, या तो 960 के अबव कीजिए जो इसका एक रेजिस्टेंस लेवल है, या फिर ये स्टॉक आपको 750 पे मिलेगा, कितने 750 760 पे, तब एंट्री कर लेना। अच्छा स्टॉक है, मोमेंटम अच्छी है, लेकिन तब एंट्री करना, ये फॉल पक्का करेगा। एक महीने के अंदर अंदर तो करना तो चाहिए, जिस तरह से चार्ट बन रहे हैं।
उसके अलावा विकास लाइफ, भाई विकास लाइफ केयर के घटिया से घटिया रिजल्ट है, मतलब इतने बेकार, पता नहीं, मतलब ऐसे मार्केट में बेकार रिजल्ट की कभी-कभी छड़ी लग जाती है, ठीक है। बहुत ही वाहियात रिजल्ट आ रहे हैं बहुत सारी कंपनीज के। तो उसमें से एक है विकास लाइफ केयर, कंपनी ने लॉस पेश किया है। देखो आप ये समझो कि स्टॉक का ऑलमोस्ट नियर बाय बॉटम ही है, ठीक है। ये स्टॉक क्या जीरो थोड़ी होगा और कंपनी बैंकअप तो है नहीं, ठीक है। तो टेम्पररी बेसिस पे प्रॉफिट बुकिंग है। स्टॉक का सपोर्ट फाइनल आ सकता है जो है दो रुपए तीस पैसे का, ऐसा तो वेट एंड वॉच कर सकते हैं स्टॉक में, ठीक है। देखो ऐसा स्टॉक चलेंगे ना तो रॉकेट ही बनेंगे, लेकिन अगर आप पेशेंस नहीं है ना तो पेनी स्टॉक में सीरियस नोट पे बोलूंगा अवॉइड ऑल पेनी स्टॉक्स अगर पेशेंस रखना नहीं जानते। भले एक, एक देखो जब भी ऐसे पेनी स्टॉक्स भागेंगे ना, चार महीने के अंदर दो रुपए का स्टॉक अठारह हो जाएगा, कितना गुना आप भी समझ सकते हैं चार महीने के अंदर। लेकिन नहीं चलेंगे तो नहीं चलेंगे, ये पक्की बात है। लेकिन अगर आपको हर साल प्रॉफिट चाहिए तो निफ्टी के बॉटम फिशिंग वाले स्टॉक्स ले लो, जैसे कि Asian Paints, BPCL, Divi's Lab, फलाने ढिमकाने, ऐसे निफ्टी के स्टॉक्स फिफ्टी टू वीक लो के आसपास ले लो। इन्फोसिस अच्छे रिटर्न ईयर टू ईयर देखे जा सकते हैं। लेकिन अगर आप इसमें जाना चाहते हैं तो भाई रोज जादू की छड़ी नहीं चलेगी, ठीक है। एंड कचरा भी है नहीं, क्या भाई आप इसको कचरा समझ लो, नहीं कचरा भी नहीं है, ठीक है। लेकिन हाँ टाइम लेगा अभी तो। लॉरस लैब, ठीक है, यहाँ पे देखो हमारे व्हाट्सएप मेंबर्स ने पूछा था लॉरस लैब का, तो मैं कवर कर देता हूँ। वैसे एज अ डिस्क्लेमर मैंने ये स्टॉक मुझे लग रहा है ब्रेकआउट हो रहा है। देखो समझो कैसे, डेली चार्ट पे क्रॉसओवर, एमएससीडी क्रॉसओवर, इस बंदे ने एक रेंज ब्रेक की है, ठीक है, और सस्टेन थोड़ा बहुत नहीं कर पाया लेकिन ब्रेकआउट जैसा है। मेरे हिसाब से कल अगर ये पॉज कैंडल बनेगी तो परसों जाएगा, वॉल्यूम्स क्लियर कट है, ठीक है। तो अगर किसी ने फ्यूचर्स लिया है या ऑप्शन लिया है, मेरे हिसाब से एक दो दिन के अंदर ये स्टॉक रॉकेट बनना जरूर चाहिए, ठीक है। अगर पूछे सर स्टॉप लॉस क्या रखे, तो आज का जो कैंडल है उसका फिफ्टी परसेंट आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। मान लो तीन सौ चौदह और तीन सौ चालीस का जो हाई है उसका डिवाइडेड बाय टू कर दो, ठीक है, आपको यहाँ पे एवरेज मिल जाएगा। वो एवरेज ही आपका यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस होगा अगर किसी ने शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो। बाकी मेरे हिसाब से स्टॉक का वॉल्यूम स्ट्रांग है, ठीक है। देखो वॉल्यूम्स भी दिखाई दे रहे हैं। मैं अगर आपको वीकली चार्ट में बताना चाहूं तो वो भी पैटर्न देखो क्लियर कट ये बता रही है कि नीचे के लेवल से ऊपर जा रहा है, ठीक है। ये वीकली चार्ट में भी यहाँ पे एक ब्रेकआउट जैसा दिखाई दे रहा है, तो चांसेस पूरे हैं, ठीक है, चांसेस पूरे हैं ये भाई भागे का, और रिजल्ट भी आ चुके हैं, तो कोई खतरे की बात तो है नहीं।
ओके, खतरे की बात से याद आया है पॉलीप्लेक्स। किसी ने मुझे पॉलीप्लेक्स के बारे में तीन चार बार पूछा था कि सर रिजल्ट आए हैं, बेकार है, क्या करे? ठीक है, क्या कर सकते हैं? देखो स्टॉक ने डी लो के आसपास क्लोजिंग दी है। आ, ये अच्छी बात वैसे तो नहीं है, लेकिन कल स्टॉक का सपोर्ट होना चाहिए, कल लेना चाहिए। ये स्टॉक का पॉइंट फाइव का सपोर्ट है जो अभी पुल बैक किया है, तो अगर ये ब्रेक हुआ तो स्टॉक तेरह सौ तक आएगा, जो इसका अगला आखिरी सपोर्ट आ जाता है। देखो मेरे हिसाब से पैनिक नहीं करना चाहिए सीरियस नोट पे, ठीक है। ग्लैंड फार्मा में पैनिक वाला था, लेकिन इसमें मुझे नहीं दिखाई दे रहा। उल्टा इसका स्टेक बिक, बिकने वाला है पच्चीस परसेंट का, और कंपनी बिकने वाली है और एक अच्छे प्रमोटर के हाथ में जाएगी, और कंपनी का ग्रोथ भी काफ़ी अच्छा है, तो टेंशन लेने की वैसे ज़रूरत है नहीं, ठीक है। लेकिन शॉर्ट टर्म में बेसिक प्रॉफिट बुकिंग है, क्लियर। तो होप इतना समझ में आया, पसंद आया है। फिर कोई क्वेरी रहती है कमेंट कीजिएगा, टेलीग्राम में नहीं है जाके जुड़िएगा जरूर। ओके, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।